कौन से मतलब सारी चीज़ें ऑयल भरने के बाद बी एस सिक्स में उतना है तो बैठा देंगे कैसे सभी को।
तो क्या करनी है कितनी है? होता है तो है इसके नीचे में जो है टॉप कोडिंग के नंबर हैं।
Mechanic Lover यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हमारे पास है Hino engine Hino engine S six two वाल बी एस सिक्स इंजन है। तो इस इंजन को कैसे रिपेयर करें और क्या क्या मेजरमेंट होते हैं, तो ये हमारे पास जो है सिलेंडर ब्लॉक रखा हुआ है और इसमें जो है सारी चीज़ें अभी हम फिट करेंगे। तो अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। तो आप देख सकते हैं ये मार्क जो है डब्लू है, तो यानी यहाँ पर डब्लू लाइनर फिट होगा, यहाँ पर भी डब्लू है यानी डब्लू लाइनर फिट होगा, यहाँ पर एक्स है तो एक्स फिट होगा, यहाँ पर एक्स है तो एक्स फिट होगा, यानी तीन डब्लू हैं और तीन एक्स के लाइनर हैं। तो ये एक छोटी सी पहचान है कि हमारा जो है लाइनर इसमें कौन से कंपनी के पड़े, कौन से मतलब ग्रेड के पड़ेंगे। कंपनी तो लेपार्ट या कुछ भी कंपनी डाल सकते हैं आप। तो अभी क्या है ना, बोर्ड आया वगैरह सारी चीज़ें अपन लोग भी फिजिकली एक बार चेक कर लेते हैं, कहीं डैमेज या कहीं से जो फेस आउट उसका ऐसा कुछ है तो नहीं जिसकी वजह से जो है लाइनर हमारा डाल फिटमेंट्स में जो है क्रैक वगैरह हो जाए। तो बोरगेज का जो है हम इस्तेमाल कर लेंगे। अब जैसे कि डब्लू था तो डब्लू को ही उस पोजीशन पे लेके जो है हमें सेट करना है। तो लाइनर कुछ इस तरीके से भी हम जो है इसमें अंदर जो है बैठा सकते हैं काफ़ी आराम से। तो आप देख सकते हैं जो है डब्लू वाला लाइनर जो है आराम से बैठ चुका है। दूसरा डब्लू वाला लाइनर जो है भी हम इसमें सेट करेंगे। तो बने रहिए वीडियो में और वीडियो को कृपया करके पूरा वॉच करें क्योंकि कंप्लीट इंजन है B S six Ashok Leyland का। तो आप देख सकते हैं कि लाइनर जो है किस किस तरीके से जो है फिटमेंट्स हो रहा है। तो लाइनर को अपनी सेंट्राइज करने के बाद कुछ इस तरीके से जो है अगर हाथ से प्रेस हो जा रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम एस एम टी का इस्तेमाल करेंगे। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से कि जो है एस एम टी आएगी और हैमर की मदद से जो है कुछ इस तरीके से मैं उसको बैठा लूँगा। और अभी जो मैंने पहले लाइनर डाला था वो अभी पूरा बैठा नहीं है, तो उसको इसी एस एम टी से कुछ बैठा लेंगे इस तरीके से। जब एस एम टी बैठा लेंगे तो कुछ इस तरीके से जो है आयल आएगा। अगर आयल इस तरीके से फेंक रहा है बाहर तो यानी हमारा जो लाइनर है वो बैठ चुका है। लाइनर बैठाने के बाद हमें ये सारी चीज़ें भी चेक करनी है कि लाइनर हमारा क्रैक या ऐसा डैमेज तो नहीं है। बाकी हम अदर भी लाइनर जो है इसमें फिट करेंगे कुछ इस तरीके से। फिर उसके बाद एस एम टी की मदद लेकर जो है हम लाइनर को अच्छे से फिट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है हमारे लाइनर जो है फिट हो जाएंगे। हमारे तीन लाइनर जो हैं ब्लॉक में जो है फिट हो चुके हैं। तो इसी तरीके से जो है हम सारे लाइनर जो है बैठा लेंगे ब्लॉक में।
कुछ इस तरीके से, ये देखो आप देख सकते हैं। तो हमारे जो लाइनर हैं ऐसे फिट हो जाएंगे। अब एक लाइनर बचा है तो उसको भी हम बैठा लेते हैं। उसके बाद जो है नेक्स्ट वर्क अपना स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस तरीके से जो है लाइनर बैठा लेंगे। तो आप देख सकते हैं वीडियो में। लाइनर बैठाने के बाद जो हम लोग ऐसे सरफेस एरिया चेक करते हैं तो कुछ इस तरीके से हम चेक कर लेंगे लाइनर की कितनी ओएलटी है। अगर हम ये नहीं चेक कर सक रहे हैं तो इसमें क्या होगा, कोई लाइनर की कोर में या ओएलटी हो या कुछ दिक्कत आ गई हो जिसमें कि लाइनर निकालते समय स्क्रैचेस वगैरह हो जाएं, तो उससे ये क्लियर हो जाता है कि हाँ सारे लाइनरों में जो हाइट है वो बराबर है या नहीं है, वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। तो हेड गैस्केट उड़ने की समस्या यानी ख़राब होने की समस्या से बच जाता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें जो है ऑयल जेट कूलिंग जेट को जो है क्लीन करके, सारे क्लीन करने के बाद हम इसको फिटमेंट्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे कूलिंग जेट जो है क्लीन कर लिए गए हैं। अभी बारी है क्रैंक शाफ्ट की, तो क्रैंक शाफ्ट का भी मेजरमेंट कर लेंगे अच्छे से। क्रैंक का जो है मेजरमेंट सारी चीज़ें इसमें कर लेंगे। कितने का इसमें जो है मेन बैरिंग लगेगा और क्या है, सारी चीज़ें जो है मेजरमेंट कर लेंगे। ये कैसे चेक करते हैं और कितने क्या क्या होना चाहिए, आप कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं एक बारी अच्छे से, मैं रिप्लाई कर दूंगा। तो माइक्रोमीटर से क्रैंक का जो है दाया अपन लोग चेक कर सकते हैं, जैसे कि 10 का, 15 का, 20 का, वैसे ही उसी हिसाब से जो है कैलकुलेट करके जो है अपना बैरिंग वगैरह जो है इसमें सेट कर लेंगे। तो हमारा जो बैरिंग है कुछ इस तरीके से जो है सेट हो जाएगा। सेट हो जाने के बाद अब बारी है हमारे क्रैंक शाफ्ट की। तो हमें जो है क्रैंक शाफ्ट कुछ इस तरीके से आराम से रख देनी है। क्रैंक शाफ्ट रखते समय जो है हमें ध्यान देना है, क्रैंक शाफ्ट हमेशा बराबर एकदम सेट करके रखनी है। अगर इधर उधर करते हैं तो हमारे पल्ले जो है डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं क्रैंक शाफ्ट को जो है हम आराम से बैठा देंगे बराबर। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारी जो है क्रैंक शाफ्ट जो है बैठ जाएगी। तो आप देख पा रहे हैं कि क्रैंक शाफ्ट कैसे बैठ गई है। और हाँ, ये जो कैप है उसमें देखो आप 1 2 3 4 7 ऐसा करके लिखा होगा और एक तीर का निशान होगा। तो ये जो ऊपर का हिस्सा जो आपको देखने को मिल रहा है तीर का निशान, ये हमेशा आगे को रहेगा। तो हमें सारे जो है इसी टाइप के लगाने हैं। ये देखो आप ये भी देख सकते हो एरो हमारा किधर जा रहा है। और आप ये भी देख सकते हैं ये वाले जो मैं फिट करने जा रहा हूँ किस तरीके से एरो जा रहा है। और लास्ट में जहाँ पर टेस्ट वाशर वगैरह लगेगा तो वो वाला हम बाद में फिट करेंगे क्रैंक को फ्री प्ले चेक करने के बाद। तो अभी आप देख सकते हैं हमें जो है नंबर वाइज लगा लेने हैं और एरो का विशेष ध्यान देना है।
उसके बाद जो है बोल्ट जो है क्रैंक के फिट कर लेंगे। और अभी जो कैब रह गया है थ्रस्ट वाशर के लिए तो उसे जो है बाद में हम सेट करेंगे। तो अभी क्या करेंगे, क्रैंक के जितने बोल्ट हैं उनको टी हैंडल की मदद से जो है हमें पहले मिला लेने हैं। उसके बाद टॉर्क रिंग की रिंच की मदद से जो है उसे हम सेट कर लेंगे। तो अभी जो है बोल्ट को हम कुछ इस तरीके से है हाथ से बराबर जो है टाइट कर लेंगे इसे। हाँ, और एक चीज़ याद रखना, इसे हैमर या किसी मदद से ठोक के मत बैठाना कभी भी। तो अभी क्या करेंगे, अपनी जो है टॉर्क दे देंगे इसमें connecting main rod, main bearing में, कनेक्टिंग रॉड में बोल रहा था, मेन बैरिंग में जो है इसकी टॉर्क जो है जितनी है उस हिसाब से मार देंगे। अगर आपको ये टॉर्क पता करनी है कितनी क्रैंक शाफ्ट के उसमें देनी है तो आप पता कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं कितनी टॉर्क रखनी है। तो क्रैंक शाफ्ट जो है टॉर्क हम कुछ इस तरीके से दे देंगे। देने के बाद सारी टॉर्क एक बार दोबारा से रीचेक कर लेंगे। तो हमारी जो क्रैंक शाफ्ट की जो टॉर्क है वो हमारी कुछ इस तरीके से जो है लग चुकी है। लगने के बाद आप देख सकते हैं, अभी मैं क्रैंक घुमा के दिखा देखता हूँ, कुछ इस तरीके से एकदम हमारी जो है क्रैंक एकदम फ्री होनी चाहिए। ये देखो आप देख सकते हैं। अभी हमारी एक बारी है थ्रस्ट वाशर वगैरह लगाने की। तो आप देख सकते हैं हमारी क्रैंक कुछ इस टाइप की जो है फ्री एकदम रहनी चाहिए। फिर उसके बाद जो है थ्रस्ट वाशर वगैरह जो है हम इसमें सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद जो है फिर इसमें जो है चाल वगैरह चेक करेंगे, साइड का प्ले कितना है वो देखेंगे। तो आप देख रहे हैं थ्रस्ट वाशर जो है हम इसमें फिट कर रहे हैं। कुछ इस तरीके से जो है चार वाशर लगेंगे, इनका भी मेजरमेंट है। आप देख सकते हैं इसमें जो है ऑयल कर लेना है। ऑयल या कभी-कभी क्या होता है, ऑयल या ग्रीस की मदद से जो है कुछ इस तरीके से हमें जो बैठा लेना है। जाकि ऑयल या ग्रीस इसलिए जाकि हमारा जो पल्ले हैं यानी थ्रस्ट वाशर हैं वो छूटे नहीं या गिरे नहीं, इस वजह से जो है ऑयल या ग्रीस का इस्तेमाल करते हैं। तो इसको भी बोल्ट जो है टी हैंडल की मदद से कुछ इस तरीके से जो है हमें मिलाने हैं बराबर। अच्छे से जो है बोल्ट हमें जो है मिला लेना है। उसके बाद जो है टॉर्क देनी है। टॉर्क हमें उतनी ही देनी है जितनी सब बोल्टों में दिया, कोई स्पेशल टॉर्क नहीं है इसके लिए। अगर आपको टॉर्क पता करनी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और अभी तक अगर हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो like and share and subscribe करें। तो आप देख सकते हैं हमारी जो क्रैंक है कुछ इस तरीके से जो है फ्री घूम रही है।
और उसके बाद जो है साइड प्ले हम चेक कर लेंगे क्रैंक शाफ्ट की। साइड प्ले कितना होता है और कितना रखना चाहिए, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो हमें जो है साइड प्ले कुछ इस तरीके से जो है हम चेक कर लेंगे। एक बारी मैं और दिखा देता हूँ किस हिसाब से हमें जो है देखनी है। तो कुछ इस टाइप से जो है हम साइड प्ले उसकी जो है चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद जो हमारी जो है क्रैंक है पूरी फाइनल हो चुकी है। उसके बाद जो है बेल हाउसिंग का इस लगा लेंगे। बेल हाउसिंग बोले तो जो फ्लाईव्हील वाली हाउसिंग होती है, उस हाउसिंग को जो है पैकिंग या एनाबॉन्ड की मदद से जो है लगाने के बाद जो है इस हाउसिंग को कुछ इस तरीके से बोल्ट वगैरह फंसा देंगे। तो उन्नीस नंबर बोल्ट बड़े वाले लगे होंगे और बारह नंबर बोल्ट लगे होंगे। तो उनको जो है उन्नीस नंबर बोल्ट जो है पहले हम टाइट कर लेंगे, बराबर से मिला लेंगे डबल में बैठाने के बाद। उसके बाद जो है गन मशीन की मदद से जो है हम टाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। पहले उन्नीस नंबर वाले बोल्ट जो है अच्छे से टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद फिर बारह नंबर वाले बोल्ट जो है हम अच्छे से उसे टाइट कर लेंगे। तो अब हम बारह नंबर वाले बोल्ट जो है कुछ इस तरीके से टाइट कर लेंगे। अगर आपके पास इंजन असेंबल करने का कोई स्टैंड ना हो तो आप इस तरीके से जो है इंजन बांध सकते हैं। क्रैंक फिट करने के बाद क्या है, इंजन को हम खड़ा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी जो बेल हाउसिंग है पूरी अच्छी तरीके से बैठ चुकी है और हम इंजन को जो है खड़ा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इंजन जो है हमने खड़ा कर लिया है। उसके उसके बाद जो है आगे का फिटमेंट्स अभी स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हैं अभी इंजन में वैसे कुछ फिटमेंट्स नहीं हुआ है। ऊपर भी जो है आइडल गियर वाला बुश लगा हुआ है। और ऑयल पंप को कैसे चेक करके हमें फिट करना है, ऑयल पंप में ऑयल भरना है। ऑयल भरने के बाद जो है कुछ इस तरीके से जो हमें चेक करना है। ऑयल भर के जैसे ही गियर रोटेट करेंगे तो कुछ इस तरीके से ऑयल जो है ऊपर की तरफ फेंकेगा। और पैकिंग लगाने के बाद जो है हम ऑयल पंप को जो है सेट करेंगे। तो ऑयल पंप सेट करने का यह है आसान तरीका और ऑयल पंप चेक करने का भी यही आसान तरीका है। मतलब कैसे चेक करें कि हमारा जो ऑयल पंप है वो काम कर रहा है, एक्चुअल में नहीं कर रहा है, वो हम सारी चीज़ें जो है इस वीडियो में जानेंगे। तो ऑयल पंप को अच्छे से रोटेट करके जो है बैठा लेना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद ऑयल पंप के जितने भी बोल्ट हैं उनको जो है मिला के टाइट कर लेने हैं।
तो आप देख सकते हैं ऑयल पंप के जो बोल्ट हैं कुछ इस तरीके से अल्टामी की मदद से जो हमें मिलाया टाइट कर लेने हैं। उसके बाद जो है जहाँ पर ऑयल स्टेनर लगता है वहाँ पर कागज़ लगा के और ऑयल पंप को गियर रोटेट करके जो है हमें पता कर लेना है कि हमारा जो ऑयल पंप है वाकई में काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो अगर हम लगाएंगे तो उसमें ये पता चल जाएगा। तो जैसे कि कोई चीज़ है सांस लेती है तो वैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, तो हमारा पता चल जाएगा कि हमारा ऑयल पंप वाकई में काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आइए इसके बाद जो हम प्लेट को टाइट कर लेते हैं। पैकिंग वगैरह एंडा बाउंड लगाने के बाद प्लास्टिक हैमर की मदद से जो है प्लेट को बैठा लेंगे। बैठाने के बाद जो है बोल्ट हैं उनको जो कुछ इस तरीके से जो है टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद जो हमारी केम बचती है, केम में जो ऑयलिंग करने के बाद ऑयल की मदद से ऑयल कर लेंगे, ऑयलिंग कर लेंगे। ऑयलिंग करने के बाद जो है कुछ इस तरीके से जो है केम को बैठा लेंगे। आप देख सकते हैं केम को जो है कुछ इस तरीके से हमें जो बैठा लेनी है। बैठाने के बाद आप देख सकते हैं ऑयल पंप और केम शाफ्ट का जो है हम टाइमिंग सेट कर लेंगे। ये हमारी वो टाइमिंग है वन वन। अब इसके बाद जो हम टाइमिंग सेट करेंगे आइडल गियर और क्रैंक और ऑयल पंप की। तो आइडल गियर के बुश में जो हमें ऑयलिंग कर लेनी है। ऑयलिंग करने के बाद जो है टाइमिंग वाले एरिया पे एकदम सेट करके चलना है। ऑयल पंप का टाइमिंग रहेगा दो दो और क्रैंक का और आइडल गियर का टाइमिंग रहेगा वन वन। तो कुछ इस तरीके से जो है सेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं क्रैंक और आइडल गियर हो गया हमारा वन वन और आइडल गियर ऑयल पंप हो गया टू टू और, और हमारा ऑयल पंप और केम शाफ्ट का हो गया वन वन। तो आइडल गियर के बोल्ट को कुछ इस तरीके से जो है हम टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद आइडल गियर के बोल्ट को जो है हम टॉर्क रिंच की मदद से जो है टाइट कर लेंगे। इसमें कितना टॉर्क होता है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब बारी है हमारे एफ आई पी टाइमिंग की। तो आप देख सकते हैं हमारा ये जो एफ आई पी है सी बी ट्वेंटी एट एनाबाइंड वगैरह पैकिंग वगैरह लगा ली है और इसकी बारी है फिटमेंट्स करने की। तो टाइमिंग के टाइमिंग इसकी जो रहेगी आइडल गियर और एफ आई पी यानी तीन तीन करके रहेगी टाइमिंग। तो उसी एंगल में हमें जो है इसे फिट करना है। तो आप देख सकते हैं आराम से जो है एफ आई पी हमें गियर मैच करके लगाना है। तो अच्छे से हमें जो है गियर मैच कर लेना है। आप देख सकते हैं किस हिसाब से जो है गियर मैच करने के बाद जो है हमें एफ आई पी के जो सेंटर भी मिला लेना है। और सेंटर मिलाने के बाद कुछ इस तरीके से जो है हम उसे मिला के टाइट कर लेंगे जाकि हमारी जो ओरिंग है वो अच्छे से जो है बैठ जाए। तो आप देख सकते हैं जहाँ एफ आई पी का जो बड़ा वाला बोर्ड लगता है कुछ इस तरीके से वहाँ पर जो है हम इसे टाइट कर देंगे।
तो पाने या गोटी टाइमिंग की मदद से जो भी है हम इसे अच्छे से टाइट कर देंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है टाइट हो चुका है। और आप फिर से टाइमिंग देख लें, one one two two one one और थ्री थ्री। ये हमारा hino engine S six two वाल बी एस सिक्स का जो है हमारा टाइमिंग है। तो उसके बाद जो है, उसके बाद जो है हम ऊपर वाला जो कवर है टाइमिंग केस जो है हम कुछ इस तरीके से जो है रखेंगे। उसके बाद जो है पंप के जो बोल्ट हैं कुछ इस तरीके से जो है हम फंसाएंगे। सारे बोल्ट हमें जो है फंसा लेने हैं। तो हमारा जो आगे का जो कवर है वो पूरा ढक चुका है और हमारे जो पंप के पीछे के बोल्ट हैं वो कुछ इस तरीके से जो है हमें मिला लेने हैं। सबसे पहले हमें वही बोल्ट टाइट करने हैं जो मैंने पहले बोल्ट फंसाए थे पंप को ओरिंग बैठाने के लिए, वो मैंने खोल लिए थे। उसके बाद पंप का सपोर्ट देने के बाद जो है कुछ इस तरीके से जो है हम बैठा लेंगे और कुछ बोल्ट जो है फंसा लेंगे। फंसाने के बाद जो है हमें बोल्ट सारे फंसा लेने हैं। कुछ इस तरीके से जो बोल्ट है हम जो है अच्छे से पूरा हमारा जो है फाइनल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं नीचे और ऊपर, यानी नीचे वाली हाउसिंग और ऊपर वाली हाउसिंग जो है हमारी कंप्लीट हो गई है और टाइमिंग भी जो है हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब इंजन में क्या क्या बचता है आप वो देख सकते हैं और क्या क्या फिटमेंट्स अभी रह गया है आप वो देख सकते हैं। तो अब बारी है हमारी जो है वाटर पंप की। तो वाटर पंप को जो है हम कुछ इस तरीके से जो है फिट कर लेंगे और फिट करने के बाद जो है अच्छे से उसे जो है टाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से एल्टामी की मदद से। अब बारी है हमारी डैम्पर पुली। डैम्पर पुली क्या कर दिया अब इन्होंने बी एस सिक्स में डैम्पर पुली को टुकड़ों में कर दिया है। एक्चुअल में क्या है, पहले जो है वाटर पंप के पास जो है हमारा फ़ैन चलता था, अब जो है डैम्पर पुली की मदद से जो है हमारा फ़ैन चलता है, डायरेक्ट उसी में अटैचमेंट कर दिया है। अब बारी है हमारे पिस्टन की और लाइनर के बीच में जो गैप होता है उसे चेक करने का। तो हम फिलर गेज की मदद से कुछ इस तरीके से जो है उसका गैप चेक करेंगे और गैप कितना होता है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो हमारा गैप ओके होने के बाद हम जो रिंग का क्लोज गैप है वो चेक कर लेंगे। कुछ इस तरीके से रिंग डालेंगे। रिंग डालने के बाद जो है और रिंग में टॉप वाला हिस्सा ऊपर होना चाहिए और पिस्टन की मदद से जो है रिंग को बराबर कर लेंगे और फिलर गेज की मदद से जो है एक बारी हम चेक करेंगे ये हमारा जो गैप है जितना होना चाहिए एक्चुअल में उतना है या नहीं है। ये सारी चीज़ें जो है हमें चेक करनी है और कितना गैप होना चाहिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब बारी है दूसरे रिंग की, कंप्रेसर सेकंड रिंग। तो उस रिंग को कुछ इस तरीके से बैठा लेंगे और बैठा लेने के बाद पिस्टन डालने डाल देंगे। डालने के बाद जो है रिंग हमारी बराबर हो जाएगी। तो बराबर होने के बाद कुछ इस तरीके से हमें जो गैप देखने को मिलेगा तो उसमें जो है फिलर गेज की मदद से हम चेक कर लेंगे।
तो हमारी compression ring, compression second ring complete हो जाएगी। और अब बारी है हमारी आयल रिंग की। तो आयल रिंग को कुछ इस तरीके से हम बैठा देंगे। बैठाने के बाद जो है पिस्टन की मदद से उसे बराबर कर लेंगे। और हम देख सकते हैं कि हमारे जो आयल रिंग में है गैप कितना है और कितना होना चाहिए, आप कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं। तो हमारा जो तीनों का जो गैप है हमारा ओके है। अगर ओके है तो हमारे जो है रिंग को निकालने के बाद जो है पिस्टन में अच्छे से पहना लेंगे। पिस्टन में पहनाने के बाद, हालांकि ये नए पिस्टन हैं तो फिर भी मैं चेक करके बता दे रहा हूँ कि हमें अगर पुराने पिस्टन हैं तो किस टाइप से जो है हमें इसका क्लोज गैप जो है चेक करना है। तो अगर इसका जो है कितना गैप होना चाहिए आप कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं। ये हमें जो है पुराने पिस्टन और जब भी हो तब हमें ये सारी चीज़ें जो है चेक करनी है। अभी तो इसमें नया पिस्टन है तो हमें इसमें ज़्यादा चेक करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम एक मेजरमेंट लेके चलेंगे। उसके बाद जो है पिस्टन को जो है हम उसके अंदर डालेंगे। पिस्टन की जो रिंग है वो हम अच्छे से सेट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। रिंग सेट करने के बाद जो है पिस्टन क्लिप जो है इसमें लगा लेंगे। आप देख सकते हैं ये हमारी जो पिस्टन क्लिप है कुछ उसको इस तरीके से कुछ बैठा लेंगे। बैठाने के बाद सेंट्राइज देखने के बाद जो है हैमर की मदद से इसे जो है अच्छे से बैठा देंगे अंदर। तो आप देख सकते हैं पिस्टन हमारा कितना आसानी से चला जाता है। ये देखो पूरा पिस्टन जो है आसानी से चला गया। और पीछे साइड जो है हम अच्छे से उसे जो है कैप लगा लेंगे कुछ इस तरीके से जो हमें कैप लगा लेना है एकदम फ्री। दूसरा पिस्टन डालेंगे कुछ इस तरीके से जो है हमारा पिस्टन, यानी ये जो पिस्टन डाल रहे हैं ये छः नंबर पिस्टन है। एक और छः हमारा जो पिस्टन है वो कुछ इस तरीके से डालना है हमें सेंट्राइज करके। तो कुछ इस तरीके से जो है पिस्टन क्लिप की मदद से जो है हमारा पिस्टन कितने आसानी से तरीके से चला जाता है। तो आप देख सकते हैं पिस्टन जो है हमारा कितनी आसानी तरीके से चला गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारा पिस्टन निकल आया और हम जो है नीचे साइड जो पैरिंग के जो पल्ले हैं उनको कुछ इस हिसाब से जो है हमें टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद जो है हमें बराबर जो है टार्क दे के चलनी है। अब इसका टार्क कितना होता है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अब बारी है तीन और चार की। तो क्रैंक की पोजीशन लेने के बाद जो है हम तीन और चार का जो है कुछ इस तरीके से जो है रिंग सेट कर लेंगे पिस्टन की। तो आप देख सकते हैं first ring, second ring, oil ring किस किस लोकेशन पे हमें रखनी है। और उसके बाद जो है क्लिप की मदद से जो है हमें पिस्टन को अंदर डाल देना है।
तो आप देख सकते हैं किस हिसाब से जो है पिस्टन हमें जो है हमें सेट करने हैं और रिंगों का कहाँ पे कैसे रखना है वो, वो भी आप देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो like and share and subscribe करें। साथ में ही हमें जो है टॉर्क लेके चलना है और एक बार ही हम सारी टॉर्क जो है चेक कर लेंगे, कितने टॉर्क हमें रखना है, कितनी टॉर्क हमें जो है नहीं रखना है, वो भी इस वीडियो में देखेंगे। सारे का जो है टॉर्क जो है रीचेक कर लेना है। रीचेक करने के बाद कितना प्ले है वो भी हम चेक कर लेंगे। तो टॉर्क कितनी रख, रखनी है इसमें कॉनरॉड बैरिंग में, तो वो हम कमेंट कर लेंगे, तो मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। तो कुछ इस तरीके से जो है हमें टॉर्क ले लेना है, यानी हमारा जो है पिस्टन कंप्लीट हो चुके हैं। और उसके बाद हमारा ऑयल स्ट्रेनर की बारी है। ये हमारा जो ऑयल यहाँ से सक करता है और ऑयल पंप में सप्लाई करता है। उसके बाद जो है ऑयल पंप कंप्लीट होने के बाद जो है हम चैम्बर को कुछ इस तरीके से फंसा लेंगे और चैम्बर के जितने भी बोल्ट हैं गन मशीन की मदद से जो है हम इसे टाइट कर लेंगे अच्छे से। तो हमारा जो चैम्बर है वो कुछ इस टाइप से जो है इसके बोल्ट जो हैं सारे असेंबल हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। और अब हमारे इंजन की बारी है नीचे गिराने की, यानी चैम्बर के साइड से रख देने की, जैसे इंजन एक्चुअल की पोजीशन में होता है। तो हम अच्छे से गिरा लेंगे, गिराने के बाद जो है बैठा लेंगे। और ये हमारा जो ऑयल कूलर है और उसके बाद ये है इसको जो हम अच्छे से फिट कर लेंगे। अब एक एक साइड पकड़ के जो है पूरा अच्छे से फाइनल कर लेंगे। तो ये हमारी ऑयल कूलर असेंबली आ जाएगी। तो जब भी ये कभी पंचर हो जाएगी तो हमारे जो है कूलेंट में इंजन ऑयल मिलने लगेगा, यानी हमारे रेटर में ऑयल आने लगेगा। तो समझ लीजिए हमारा जो है ऑयल कूलर जो है पंचर हो चुका है, यानी उसमें सुराग हो गया है, जिसकी वजह से ये इंजन ऑयल मिक्सेज होने लगा है। तो ओरिंग और एनाबॉन्ड की मदद से जो है सामने का जो माउंट है वो भी हम अच्छे तरीके से जो है फिट कर लेंगे और गोटी टामी की मदद से जो है हम टाइट कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से जो हमें टाइट कर लेना है। और इस साइड आ जाएंगे तो हमारा ये जो है एस सी डोजर मीटरिंग यूनिट जो लगी होती है तो उसका ये जो है माउंट है, तो कुछ इस तरीके से जो है उसे फिट करना है। तो देखेंगे एल्टामी की मदद से जो है चौदह नंबर का बोल्ट है उसे हमें अच्छे से जो है टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद जो है फिल्टर हेड, जो मेन फिल्टर है उसका जो हेड का जो ब्रैकेट है वो पहले टाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। उसके जो है बोल्ट सारे खोल लेंगे। उसके बाद जो फिल्टर हेड है वो हम बैठा लेंगे कुछ इस तरीके से।
आप देख सकते हैं। उसको बैठा लेने के बाद जो है उनके जो बोल्ट हैं वो सारे अपन लोग टाइट कर लेंगे अच्छे से। बोल्ट टाइट करने के बाद जो ये डीजल वाले पाइप हैं उनके भी कनेक्शन कर देंगे साथ में। दोनों साइड बेंजो लगा के जो है फिर एकदम फंसा देंगे हमेशा अच्छे से। और इस साइड पाइप को भी कुछ इस तरीके से जो है बेंजो लगा के इसमें फंसा देंगे। तो अच्छे से जो है बेंजो फंसा देंगे और उनको अच्छे से जो है टाइट कर देंगे ताकि वो लीकेज ना रहे। अगर वो लीकेज रहेंगे तो हमारी गाड़ी स्टार्ट होने में जो है प्रॉब्लम करेगी, तो वहाँ से डीजल जो है लीकेज रहेगा। तो दोनों एंगल से जो है उस पाइप को अच्छे से हम टाइट कर देंगे और इस वाले को जो भी है अच्छे से हम जो है टाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो हमारे जो फ्यूल पाइप हैं वो अच्छे तरीके से जो है टाइट हो चुके हैं और जो नीचे वाला पाइप बचा हुआ है उसको भी हम अच्छे से टाइट टाइट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो हमारा जो अच्छे से टाइट हो चुका है। अब बारी है S C dozer meter unit की, तो उसको भी हम अच्छे से जो है तेरह नंबर बोल्ट या बारह नंबर बोल्ट की मदद से जो है हम इसे टाइट कर देंगे। और गोली टामी की मदद से जो है उसे हम टाइट कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे जो बोल्ट हैं वो किस टाइप के जो है टाइट हो चुके हैं। एल्टामी की मदद से जो है इस टाइप के जो है हमें टाइट कर लेने हैं। टाइट करने के बाद एस सी डोजर मीटर यूनिट को फ्यूल की सप्लाई कहाँ से मिलती है वो भी आप देख लें। जो ये हमारा फिल्टर हेड है यहाँ से जो है S C dozer fuel meter unit की जो है सप्लाई मिलती है। एक कोड बहुत ज़्यादा आ रहा है P twenty double T underscore one C, यानी अस्सी dozer up stream pressure to low high to low low. तो उसमें कुछ कंडीशन में क्या करना है, यही जो है हमारा फिल्टर हेड है, ये जो हमें फिल्टर हेड है चेंज कर देना है। और इससे पहले जो है हमारी फ्यूल लाइन की जो है सारी सप्लाई वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लेनी है। तो ये हमारा जो ई जी आर का जो माउंट आ जाएगा इसे भी हमें कुछ इस तरीके से जो है फिट कर लेंगे। तो ये जो ई जी आर का माउंट है कुछ ई जी आर को टेपर करके रखता है जिससे कि ई जी आर हमारा ख़राब ना हो, इस वजह से ये माउंट लगा के दिया गया है। और देखा जाए तो बी एस फोर की अपेक्षा बी एस सिक्स में ई जी आर का फेलियर जो है बहुत कम है, इसी प्लेट की वजह से।
और बेल हाउसिंग के जो सपोर्टिंग ब्रैकेट होते हैं उनको भी हम अच्छे से टाइट कर लेंगे और स्टार्टर मोटर को कुछ इस तरीके से जो है फिट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं स्टार्टर मोटर को कुछ इस तरीके से बैठा लेंगे। बैठाने के बाद उनके उनके जो नट हैं चौदह नंबर, उनको भी अच्छे से जो है फंसा लेंगे। फंसाने के बाद पानी की मदद से जो है उनको टाइट कर लेंगे अच्छे से। ये हमारा स्टार्टर मोटर है। और दूसरे साइड जो बेल हाउसिंग का सपोर्टिंग ब्रैकेट है उसको भी हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद हमारे जो टैपेड है, मेन जो टैपेड हैं, उनको कुछ इस तरीके से जो हमें बैठा लेना है। उसका होल वगैरह साफ करके कुछ इस टाइप के जो है हमें बैठा लेंगे। आप देख सकते हैं एक्चुअल में इन्हीं का नाम है टैपेड। अपन लोग कहते हैं ना टैपेड सेट करना है, टैपेड सेट करना है, अपन लोग वाल क्लीयरेंस करते हैं और एक्चुअल में ये टैपेड होते हैं। इनके बीच की और पुश रॉड के बीच की जो गैप है वो भी सेट होती है। तो हमारे जो टैपेड हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब बारी है हमारी हेड गैस्केट की। तो हम हेड गैस्केट रख लेंगे। हेड गैस्केट कैसे रखते हैं वो भी मैं बता दे रहा हूँ। तो कुछ इस टाइप की जो हमें हेड गैस्केट रखनी है। और हेड गैस्केट में हमेशा याद रखना है, ये जो पार्ट नंबर है हमेशा ऊपर होगा और लिखा भी होगा टॉप। तो हमेशा टॉप मतलब ऊपर का हिस्सा। तो उसके बाद जो हमें हेड को रख लेना है। हेड को कुछ इस टाइप के जो है हमें रख लेना है। रखने के बाद जो है हेड के बोल्ट हैं वो सारे हमें फंसा लेने हैं। हेड मेरा ऑलरेडी पहले से असेंबल था, तो अच्छे से जो है हमें टाइट कर लेना। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो like and share and subscribe करें। और नेक्स्ट वीडियो क्या होना चाहिए, किस विषय पर होना चाहिए, कमेंट करके हमें बता सकते हैं। कौन से इंजन का होना चाहिए, कौन से गियर बॉक्स का होना चाहिए, या कौन से differential का होना चाहिए, या किस विषय में होना चाहिए। तो हमें जो है हेड के बोल्ट जो है फंसा के टाइट कर लेने हैं अच्छे से। टाइट करने के बाद जो है हेड की टॉर्क कितनी रखनी है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके बाद जो है पुश रॉड वगैरह अच्छे से डालने के बाद जो है राकार आरम जो है पूरी रख लेनी है। रखने के बाद जो है ना उसे आलसील को अच्छे से पीछे साइड आलसील को अच्छे से बैठा लेंगे।
रॉकर आर्म कंप्लीट करने के बाद जो है ऑयल सील को एस एम टी द्वारा बैठा लेंगे। ये आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप की जो हमारी ऑयल सील है वो बैठ चुकी है और इधर हमारी जो है रॉकर आर्म जो है कंप्लीट हो चुकी है। अब बारी है tappet setting की। आप देख सकते हैं एक नंबर की पोजीशन और दूसरा आप देख सकते हैं छः नंबर की पोजीशन। तो एक नंबर पुशराड जो हमारी कितनी फ्री घूम रही थी और छः नंबर की जो पुशराड है कितनी टाइट घूम रही थी। तो tappet कहाँ से देखते हैं, ये वाले जो है पहले ऊपर वाली प्लेट से देखते थे नंबर, अभी क्या करना है हमें जो है नीचे वाली प्लेट से कुछ इस टाइप के जो नंबर देखने को मिलेंगे। तो फ्लाईव्हील पुराना है जिसकी वजह से ज़्यादा ज़्यादा नंबर जो है क्लियर नहीं हो रहे हैं। एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं पहले हमें ऊपर वाली प्लेट की मदद से लेते थे, ना ही ऊपर वाली लेना ना ही ये वाली लेना। जीरो सेवन, जीरो सेवन की पोजीशन जो है यही आएगी। तो हमें इस टाइप के जो है tappet सेट करने हैं। तो tappet setting स्टार्ट करते हैं अपन लोग। तो आप देख सकते हैं कैसे tappet हमें जो है सेट करने हैं। फिलर गेज की मदद से जो है पाना को डाल देना है और स्क्रू ड्राइवर की मदद से उसे एडजस्ट करके जो है हमें चेक कर लेना है। उसके बाद जो है लॉक कर देना है। तो वाल क्लियरेंस जो है बी एस सिक्स का ऐसा ही सेट करना है। उसके बाद बारी है हमारे एग्जॉस्ट वाल की। तो एग्जॉस्ट वाल को भी फिलर गेज डाल के जो है हम उसे एडजस्ट कर लेंगे कुछ इस टाइप के से। तो आप देख सकते हैं फिलर गेज हमारा इतना फ्री भी होना चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। अच्छे से जो है हम एक नंबर जो हमारा जो है tappet सेट हो चुका है। अब बारी है सेकंड नंबर की। तो फिर मैं नीचे चलता हूँ और इंजन को घुमाता हूँ और बारी आती है तीन और चार की। तो तीन और चार को जो है मैं पोजीशन पे ले लेता हूँ। पोजीशन पे लेने के बाद हमारी जो बारी आती है चार नंबर की, यानी फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से जो है हमें tappet सेट करने हैं। एक नंबर अपन लोग मिला चुके हैं और ये चार नंबर मिला रहे हैं, यानी चौदह नंबर जो है हमारा हो चुका है फायरिंग का। चार नंबर का जो है इनलेट है, हमें उसे जो है अच्छे से सेट कर लेना है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो है अच्छे से वाल क्लियरेंस जो है सेट करने के बाद फिलर गेज से अपन को चेक कर लेना है कितना फ्री है कितना जो है टाइट है। ज़्यादा हमें फ्री भी नहीं रखना है और ज़्यादा हमें टाइट भी नहीं रखना है।
फिलर गेज से चेक करने के बाद जो है फाइनल कर देना है इलेट वाला, उसको लॉक लॉक नट को लॉक कर देना है। लॉक नट चेक करने के बाद कुछ इस तरीके से हम जो है चेक कर लेंगे। हमारा जो इलेट वाला है चार नंबर का वो जो है हमारा मिल चुका है। अब बारी है एग्जॉस्ट वाल की चार नंबर की, तो उसमें फिलर गेज डाल के कुछ इस टाइप का जो है हमें चेक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं एग्जॉस्ट वाल को कुछ इस तरीके से हमें जो है सेट कर लेना है। इसमें फिलर गेज कितने नंबर का इस्तेमाल हुआ आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और एग्जॉस्ट वाल को सेट कर दिया है। सेट करने के बाद फिलर गेज की मदद से अपन लोग चेक कर लेंगे फ्री प्ले कितना है कितना नहीं। अगर सही है तो उसे लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद जो है एक बार हम फिर से चेक कर लेंगे अगर कोई प्रकार का कन्फ्यूजन होता है तो। फिर उसके बाद पुशराड वगैरह घुमा के चेक कर लेंगे। उसके बाद जो है सेकंड राउंड घुमाते हैं, वहीं फाइवल पे ही लोकेशन हमें देखनी है और दो और पाँच आएगा, कुछ इस टाइप के जो आएगा दो और पाँच। तो हमें जो है दो और पाँच को जो है लोकेशन पर ले लेनी है। तो आप देख सकते हैं मैं बार बार जो है नीचे देख रहा हूँ। नीचे देखने के बाद जो है अब मेरा चौदह कंप्लीट हो गया था, छब्बीस यानी छब्बीस का दो नंबर सेट करना है। तो हम दो नंबर का जो इनलेट है वो उसको कुछ इस तरीके से जो हमें सेट करना है। दो नंबर हमारा इनलेट जो है कुछ इस तरीके से हमें जो है सेट कर लेना है। फिर दो नंबर एग्जॉस्ट की बारी है, उसे भी जो है हम अच्छे से सेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दो नंबर वाल का जो हमें टैपेट जो है एडजस्ट कर लेना है। tappet setting का मैंने फुल वीडियो इसलिए बना दिया कि बी एस सिक्स का tappet setting बहुत लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कैसे करना है। ये बहुत से लोग डर जाते हैं कि हमें tappet setting कैसे करना है, इसलिए कंप्लीट वीडियो tappet setting का है। तो हमारे दो नंबर का जो है tappet setting जो है क्लियर हो चुका है। अब बारी है फिर से घुमाते हैं और घुमाने के बाद जो है वन सिक्स की पोजीशन जो है हम लेके आते हैं। अब बारी हमारी जो आएगी वो छः नंबर की आएगी, तो इस पोजीशन पे जो है हमें लॉक कर लेना है। फाइव घुमा के वन सिक्स की पोजीशन ले आएंगे तो अब बारी हमारी जो है छः नंबर की आएगी। तो छः नंबर को कुछ इस तरीके से जो है हमें चेक कर लेना है, अच्छे से जो है हम चेक कर लेंगे।
और छः नंबर को इलेट वाल को हम अच्छे से स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो है एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट करने के बाद फिलर गेज की मदद से जो हम चेक कर लेंगे। अगर हमारा ओके है तो लॉक नट को अच्छे से लॉक कर देंगे। उसके बाद बारी आती है एग्जॉस्ट वाल की। तो एग्जॉस्ट वाल को भी हमें सेट करना है स्क्रू ड्राइवर मदद से और पानी की मदद से उसे जो है लूज कर लेंगे। लूज करने के बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो है फिलर गेज की से प्ले वगैरह उसकी चेक कर लेंगे कितना गैप है, और उतना रखने के बाद जो है उसे लॉक कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो हमारा चौदह और छब्बीस कंप्लीट हो गया है। अब बारी है पैंतीस की, यानी तीन और पाँच। इसका जो फायरिंग आर्डर है चौदह छब्बीस पैंतीस, सेम बी एस फोर की तरह। तो हमारा छब्बीस कंप्लीट हो गया है। अब बारी है तीन और पाँच की। तो हम एक बारी फिर से जो है इंजन घुमाएंगे। इंजन घुमाने के बाद जो है तीन और चार आएगा। तो अभी हमें जो tappet सेट करना है, आप गेस कर सकते हैं कितने नंबर सेट करना है। तो हमें जो tappet सेट करना है वो हमारा जो है नंबर है तीन नंबर। तो कुछ इस तरीके से जो है, और हाँ, हर बार हमें नंबर जो है जीरो सेवन की पोजीशन पे ही लाके जो है सेट करना है। तो आप देख सकते हैं तीन नंबर का जो है चार इनलेट वाल जो है हम अच्छे से जो है सेट कर लेंगे स्क्रू ड्राइवर और फिलर गेज की मदद से। और उसके बाद जो है एग्जॉस्ट वाल को हम जो है सेट कर लेंगे फिलर गेज और स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छे से। तो हमारा ये जो है तीन नंबर पिस्टन का वाल है। कुछ इस टाइप का जो हमें सेट करने के बाद जो है हमें लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद दोबारा से एक बार हम रीचेक कर लेंगे कि जितना हमने गैप दिया उतना है कि नहीं है। तो हमारा जो है तीन नंबर जो है tappet कंप्लीट हो चुका है। उसको लॉक चेक कर लेंगे और उसके बाद जो है दोबारा इंजन घुमाते हैं। दोबारा घुमाने के बाद दो और पाँच आएगा, यानी मैंने पैंतीस बोला था, पैंतीस का पाँच, पैंतीस का जो है पाँच नंबर जो हमें सेट करना है। पाँच नंबर पर जो है इनलेट वाल जो हमें सेट करना है कुछ इस तरीके से। और स्क्रू ड्राइवर की मदद से और फिलर गेज की मदद से जो है फिर से हम जो है वाल को अच्छे से जो है सेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं किस हिसाब से जो है हमें सेट करना है।
तो फिलर गेज को फ्री रखते हुए और उसके बाद जो है उसको लॉकिंग नट को लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद जो है फिलर गेज हम दोबारा से चेक कर लेंगे, अगर ओके है तो पूरा फाइनल कर देंगे इनलेट वाल। तो अब बारी है एग्जॉस्ट वाल की। एग्जॉस्ट वाल को भी हम अच्छे से जो है सेट कर लेंगे। हमारा जो फायरिंग आर्डर था चौदह छब्बीस पैंतीस, यानी पैंतीस का लास्ट वाला हम लोग एडजस्ट कर रहे हैं। तो आई होप कि अब tappet setting को कोई इतना बड़ा इशू नहीं रह जाएगा कि हमें बी एस सिक्स का tappet setting के बारे में नहीं पता है ऐसा कुछ। तो आप ये वीडियो देख लेंगे तो आपको tappet setting क्लियर हो जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like and share and subscribe करें। तो पाँच नंबर जो है हमारे जो है उसे लॉक कर लेंगे। लॉक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी जो है ये रॉकर आर्म है, टैपेट वगैरह मिलने के बाद जो है फाइनल हो चुकी कुछ इस तरीके से। अब बारी है उसकी पैकिंग लगाने के बाद जो है टैपेट कवर जो है ढक्कन जो है हम रख देंगे कुछ इस तरीके से। तो tappet कवर को जो है हम अच्छे से जो है टाइट कर लेंगे कुछ इस टाइप के से। एल्टामी की मदद से जो है tappet कवर के बोल्ट जो हैं सारे टाइट कर लेंगे। अभी भी इंजन में बहुत सी चीज़ें हैं फिट करनी है, तो आप देख सकते हैं tappet कवर के बोल्ट जो है कुछ इस टाइप से जो है हमें फाइनल कर लेना है। फाइनल करने के बाद जो हम ई जी आर लगा लेंगे। ई जी आर का फुल फॉर्म क्या है आप कमेंट करके हमें जो है बताएं, अगर आपको पता है तो। अगर आपको नहीं पता है तो आप उसके बारे में भी कमेंट कर सकते हैं। तो ई जी आर के जो बोल्ट हैं हम कुछ इस तरीके से जो है टाइट कर लेंगे। तो चारों बोल्ट को जो है हम अच्छे से जो है टाइट कर लेंगे कुछ इस टाइप के, इस टाइप से अल्टामी की मदद से। और उसके बाद जो है थर्मोस्टेट हाउसिंग जो है हमें कुछ इस तरीके से ओरिंग वगैरह डाल के एन अबाउंड की मदद से जो है हमें उसे हाउसिंग को जो है टाइट कर लेंगे। हाउसिंग टाइट करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का जो है हमारा इंजन देख रहा है, दिख रहा है। उसके बाद जो है वाइन पंप को जो है हम फिट करेंगे। वाइन पंप बोले तो स्टीयरिंग पंप, जो हमारे स्टीयरिंग को जो है प्रेशर, प्रेशर से जो है ऑयल भेजता है steeringbox में। इसकी ड्राइव जो है गियर से होती है। तो आप देख सकते हैं वैन पंप जो हमारा। और डैम्पर पुली की बात करते हैं तो डैम्पर पुली को जो है अच्छे से सेट कर लेंगे।
बोल्ट को सेंट्राइज करने के बाद जो है अच्छे से फंसा लेंगे। फंसाने के बाद जो है बोल्ट को, सारे बोल्ट को जो है गन मशीन की मदद से जो है हम टाइट कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से जो हमारी डैम्पर पुली पर कंप्लीट हो जाएगी। डैम्पर पुली कंप्लीट हो जाने के बाद जो हम Turbocharger को कुछ इस तरीके से जो है कंप्लीट करेंगे। अगर आपको किसी को पता हो कि Turbocharger हमारा वर्क कैसे करता है या इस Turbocharger किस चीज़ से चलता है, अगर किसी को पता है तो कमेंट करके बताएं। और Turbocharger का काम क्या है इंजन में। तो उसके बाद Turbocharger फाइनल करने के बाद जो है हम ई जी आर पाइप को कुछ इस तरीके से जो है फिट कर लेंगे। ई जी आर हॉट पाइप के नाम से इसे हम जानते हैं ashok leyland की भाषा में। उसके बाद कूलेंट पाइप और एसी डोजर लाइन को हम कुछ इस तरीके से जो है फाइनल कर लेंगे। फाइनल करने के बाद आप देख सकते हैं उस इस टाइप के जो है ब्रैकेट वगैरह जो है हमें सारे लगा लेने हैं, क्योंकि ये पाइप अगर हल्का सा भी बैंड हो गए या रगड़ के कट गए तो बहुत सी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी गाड़ी में। तो हमें सारे ब्रैकेट और एसी डोजर मीटरिंग यूनिट से कनेक्शन कर लेने हैं। कनेक्शन करने के बाद आप देख सकते हैं कि इस टाइप से जो कनेक्शन है। अल्टरनेटर बांधने के बाद जो हमारे एडजस्टर जो है हम एडजस्टर को भी टाइट कर लेंगे। अल्टरनेटर कंप्लीट करने के बाद उसके बाद जो है फैन बेल्ट जो है हम कुछ इस तरीके से जो हम चढ़ा लेंगे। एल टामी की मदद से जो है हम, अ, टेंशनर को जो है इस तरीके से जो है टाइट करेंगे और बेल्ट को कुछ इस तरीके से चेक करके चढ़ा देंगे। तो हमारा जो फैन बेल्ट है वो भी कंप्लीट हो चुका है। कुछ इस टाइप का आप देख सकते हैं इंजन में। अब बारी है इंजेक्टर की, तो सारे इंजेक्टर कुछ इस तरीके से जो है हम फिट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं किस टाइप से जो है हमें इंजेक्टर जो है फिट करनी है। इंजेक्टर को अच्छे से बैठा लेना है।
तो इस तरीके से जो हमें इंजेक्टर को अच्छे से बैठा लेना है। बैठाने के बाद जो है अब देख सकते हैं हमारे इंजेक्टर कुछ इस तरीके से जो है आपको बैठाने को दिख जाएंगे। और उसके ऊपर जो नट लगे हैं वाशर डाल के उन्हें जो है नट अच्छे से फंसा लेना है। हर एक इंजेक्टर में जो है नीचे वाशर और उसके बाद जो है नट लगा लेंगे। जो वाशर होंगे उनके जो है हल्के से पीछे का गोल टाइप होगा। उसके बाद जो है इंजेक्टर को कुछ इस तरीके से जो है हमें टाइट कर लेना है। टाइट करते समय मैं दिखाई दे रहा हूँ ये इंजेक्टर की कोडिंग के नंबर हैं, कुछ ये नंबर है, ये इंजेक्टर कोडिंग का नंबर है। तो हमें कोडिंग को जो है ECU में सेव करनी होती है, तो यही कोडिंग जो है हम उठाएंगे। तो उसके बाद जो है कमर रेल को हम अच्छे से लगा लेंगे। कमर रेल लगाने के बाद कमर रेल का जो नट है उसको इस तरीके से कुछ फांस लेंगे और एल्टामे की मदद से जो है हम उसे टाइट कर लेंगे। और उसके बाद जो हाई प्रेशर लाइन है उसको अच्छे से फंसा लेंगे। फंसाने के बाद जो है हमें रिंच की मदद से जो है टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद जो इनलेट मैनिफोल्ड का जो पाइप जाता है जिसमें हमारा I T V weld होता है और एग्जॉस्ट का जो एयर आती है ई जी आर से थ्रू, वो भी हमारा पाइप जो है इसी से कांटेक्ट होगा। तो उस पाइप को अच्छे से जो है हम टाइट कर लेंगे। चार बोल्ट की मदद से जो है मैनिफोल्ड में जो है टाइट होगा। तो उसके बाद ई जी आर वाला जो पाइप है, जो अच्छी हवा ख़राब हवा निकलने के बाद जो है ठंडी हवा इधर आती है, तो उसको भी हम पाइप को भी टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद जो हमारा रिटर्न पाइप है उसको भी हम लगा लेंगे, क्योंकि हम लोगों ने इंजेक्टर फिट कर लिए हैं। और इंजेक्टर की जो ऊपर वाली लाक है वो लगा लेंगे। रिटर्न पाइप हम लोगों ने नीचे लगा लिया था और कमर रेल में भी सेट फिट कर लिया है। और ऊपर कुछ इस तरीके से लॉक बैठाने के बाद हमें जो है प्रेस कर देंगे तो हमारा काम जो है काफ़ी आसान हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो हमारा जो फ्यूल सिस्टम है वो कंप्लीट हो चुका है ऊपर का कुछ इस टाइप से। और थर्मोस्टेट वाल जो हमें लगाना है बी एस सिक्स वाला बयासी नंबर। मैं एक चीज़ बता दे रहा हूँ, B S four B S six का जो थर्मोस्टेट वाल है दोनों अलग-अलग होते हैं, दोनों का पार्ट नंबर अलग-अलग होता है। देखने में सेम होते हैं, पार्ट नंबर अलग-अलग होता है। बी एस फोर का जो है वो खुलने की जो हाइट होती है वो कम होती है बी एस फोर के अपेक्षा। तो हमें ध्यान देना है बी एस फोर का नहीं डालना है और बी एस सिक्स का ही डालना है। तो एयर कंप्रेसर फिर इसके बाद हमें जो है फिट कर लेना है। एयर कंप्रेसर में तीन बोल्ट होते हैं, जो ये वाला साइड वाला बोल्ट होगा जो अभी हमने दिखाया नहीं लगा है, वो हमें जो है बोल्ट अंदर से इसमें देखने को मिलेगा।
तो हमें बाहर देखना नहीं है कि बाहर बोल्ट नहीं दिख रहा है, यानी लगा नहीं है तो रात टामी लगा के कंप्रेसर निकाल रहा है, नहीं। एक इसका जो बोल्ट है जस्ट अंदर दे दिया है, तो हमें अंदर से जो है खोलना है। तो बाकी जो है पाइप के कनेक्शन वगैरह सारे अपन कर लेते हैं। करने के बाद जो है हमारा जो इंजन कुछ इस तरीके से जो है आपको देखने को मिलेगा और हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like and share and subscribe करें और कैसे लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो किस विषय में चाहिए इसके लिए भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। किस इंजन का चाहिए वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो अब इंजन हमारा जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। कुछ इस तरीके से आपको इंजन देखने को मिलेगा। और इस इंजन से आपको क्या सीखने को मिला कमेंट करके बताएं।